Rohit Sharma और उनकी पत्नी ने ठुकराया Nita Ambani के लड़के की शादी के फंक्शन का इनविटेशन। जी हां दोस्तों, आखिरकार किस वजह से रोहित शर्मा और उनकी पत्नी ने ठुकराया Nita Ambani के लड़की की शादी के फंक्शन के इनविटेशन को, बताएंगे आपको आज की इस खास वीडियो में आगे। लेकिन इससे पहले आप भी रोहित शर्मा को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। I P L दो हजार चौबीस की शुरुआत होने जा रही है और I P L के शुरू होने से ठीक पहले Mumbai Indians की मालिक Nita Ambani के छोटे बेटे की शादी होने जा रही है। दरअसल दुनिया के सबसे बड़े कारोबारियों में से एक मुकेश अंबानी के छोटे बेटे Anant ambani और राधिका मर्चेंट की शादी होने वाली है। पूरी दुनिया की नजर इस भव्य शादी पर टिकी हुई है। बुधवार को इस भव्य शादी के प्री वेडिंग सेरेमनी की शुरुआत हुई। अंबानी परिवार की लंबी समय से चली आ रही अन्न सेवा परंपरा रिलायंस के जामनगर टाउनशिप के आसपास स्थित गाँव में हुई। इस मौके पर अनंत और राधिका ने पारंपरिक गुजराती रात्रि भोज ग्रामीणों को परोसा और उनका आशीर्वाद भी लिया। जामनगर में रिलायंस टाउनशिप के पास जोगवड़ गांव में मुकेश अंबानी, Anant ambani और राधिका मर्चेंट सहित अंबानी परिवार के अन्य सदस्यों ने गांव वालों को पारंपरिक गुजराती खाना परोसा। आपको बता दें कि ये शादी बारह जुलाई को होगी। आपको बता दें कि इस रिसेप्शन में कई बड़ी हस्तियों को भी इनविटेशन दिया गया था, जिसमें से रोहित शर्मा और उनकी पत्नी का भी नाम शामिल है। हालांकि रोहित शर्मा और उनकी पत्नी इस प्री वेडिंग रिसेप्शन में नजर नहीं आए। इससे कहीं ना कहीं अब अंदाजा लगाया जा सकता है कि रोहित शर्मा Mumbai Indians से दूरियां बनाते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, आपके मुताबिक क्या रोहित शर्मा और उनकी पत्नी को Nita Ambani के छोटे बेटे की इस रिसेप्शन में पहुंचना चाहिए था या नहीं? आप अपनी बेशकीमती राय नीचे comment सेक्शन में जरूर बताएं। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।